हेलो दोस्तों आर्विन बालकनी गार्डन केर में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है दोस्तों आज का वीडियो गुल्दावदी के प्लांट का रिवीव वीडियो है तो सिलर डिटेल आप देख सकते हैं स्क्रीन पे और यह पस्चि मंगाल के सिलर हैं पिछली बार वी मैंने इनसे कुछ प्लांट पर्चेस किये थे बड़ी वराइटी थे गुल्दावदी की और मुझे काफी हेल्थी प्लांट रिसीव हुए थे और यही वज़े है कि मैं इस प्लाद रिसीव हुई है मैं यूपी सरावस्ति से बिलांग करता हूं तो पश्चि मंगाल से यूपी हमाई होम टाउन तक आने में पार्सल ने लगबहत तीन दिन का समय लिया है और बहुत ही कम समय लिया है अगर दिखा जाए तो और यही रीजाने कि सारे के सारे प्लां प्लावर प्लांट हो सेडलिंग हो अगर वह अच्छे प्लांट है अगर आपको सेंड कर रहा है तब ही आपके प्लांट जो है आपकी घर तक पहुंशने में सर्वाइब कर पाएंगे इसी के साथ साथ एभी इंपोर्टेंट है कि सेलर ने आपके पार्सल की पैकेजिंग कैसे की है उसकी क्वाल्टी क्या है अगर पैकेजिंग अच्छे से होगे तो ही प्लांट आपको अच्छे से रिष्चिप हो पाएंगे प्रेस और हिल्थी कंडिशन में वहना चांस ही ह होता है कि प्लांट आपके जो है सर्वाइब ना कर पाएं मेरे साथ ऐसा पहले हुआ भी है मने कुछ प्लांट के अधरसलर थे उनसे मने पर्चेस किया था तो उन्हों इतनी व्यकार पैकेजिंग की कि वह जो है रास्ते में ही वह सारे के सारे प्लांट डेड हो गए दोस् इसने सेलर का बहुत बड़ा हाथ है उसने बहुत ही अच्छे प्लांट मुझे भीजे और काफी अच्छी पैकेजिंग की तभी यह प्लांट मुझे इतने अच्छी कंडिशन में रिशीव हुए है दोस्तों पार्सल को ब्लू डार्ट सर्विस ही भेजा गया था और यह अ सकते हैं क्योंकि आपकी रूट पर जाने वाला कोई है नहीं और अगले दिन संडे पढ़ रहा था तो लोग संडे को भी डिलिवरी नहीं करते हैं क्योंकि पहले भी एक दो बार ऐसा हुआ है मेरे साथ तो फिर मैं खुछ जाकर मैंने वहां से पार्सल कर लिया तो दोस्तो यह मेरी थोड़ी सी महनत का रिवार्ड है कि मुझे प्लांट हेल्थी मिले हैं तो मन में यह डर था कि कहीं मेरे प्लांट खराब नहों जाएं तो इसलिए मने इतनी महनत की मैं जाकर पार्सल मैंने खुद रसीप किया और आप लोग को भी हम यह सज़ेस्ट करेंगे कि कभ है कि सारे प्लांट मुझे बहुत ही हेल्थी और फ्रेस रिसीव हुए हैं सभी प्लांट हरे भरे हैं तो दोस्तों यह बहुत बढ़िया सिलर हैं और इनसे आप पर्चेस कर सकते हैं इनके पास बहुत सारी ब्राइटी है गुल्दावती की अलग अलग छोटी है बड़ी ब सी भी मिट्टी है मिट्टी में ही लगे हूए है यह सबसे अच्छी चीजिए तोस्तों बहुत सारी सब्सक्राइब ये और जो रूट में होता है तो वह बहुत अच्छे नहीं होती कि आगे चल कर उन प्लांटों में फंगल की प्रॉल्म में आ जाती है गुलदावदी में खास कराती है में बागी प्लैंट में तो नहीं आती है प्लांट आपका सूख जाएगा और यह मिट्टी में लगे हुई है तो यह बहुत ही अच्छी चीज है कि आप देखने पुरा रूड दिख रहा है आप जैसे लगाएंगे दो चार दिन के अंदर ही यह पेंड जो है चलना इस दोस्तों मुझे पता है आप लोगों में से बहुत सारे लोग सोच रहे होंगे कि अभी मैं चलना इत्ती गर्मी बढ़ रही है और मैंने गुल्दावदी के प्लांट क्यों मंगालिया लगाने के लिए दोस्तों यह पंपम बरायटी है जो मने पर्चेश किया है ज़्यादा पिंचिंग आउशकता होती है अगर आप जल्दी प्लांट लगाएंगे तो अधिक सहतिक पिंचिंग करेंगे और आपको अधिक सहतिक फ्लावरिंग मिलेगी दोस्तों आप लोग देख रहे हैं कि सारे के सारे प्लांट मैं ने गंबलों में श्यूट कर दिया है और इमने रात में कर दिया था एक बात ध्यान लखें जब छोटे प्लांट गुल्दावदी के लगाएं तो ज्यादा खाट का उप्योग ना करें आपको राइस सब्सक्राइब की भूसी होती है और मिट्टी हो गया और इसके साथ बालू हो गया रिवर्ट सेंड इन सब क थानके स्टार्टिंग में आप कम से कम घाट डालें बाद में आप घ्राइब कर दे सकते हैं पड़ी जो है कम से कम घ्राइब और मिट्टी बहुत ही सौबट बने बहुत ज्यादा पालब पानी कठा ना पीज़क्त भिट्वादेगा इस का द्यान लुक्त और पड़ेगा कर दो अब आपनों को